हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने एल जी डब्ल्यू ग्यारह एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में आप जो है पैटर्न लॉक को रिमूव कैसे कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से, ठीक है। और ये पैटर्न लॉक जो है रिमूव होने के बाद आपके मोबाइल फ़ोन की ये सेटिंग कैसे काम करेगी, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा ये सिक्योरिटी का, सिक्योरिटी पे सिलेक्ट करना है। अब आपको है ना सिक्योरिटी के इस पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा स्क्रीन लॉक, स्क्रीन लॉक पे सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपने जो भी पैटर्न लॉक लगा रखा है ना उसे आपको यहाँ पे एंटर करना है, तो आपका फ़ोन नेक्स्ट पेज ओपन होगा। यहाँ पर आप देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है पैटर्न करंट स्क्रीन लॉक, यहाँ पे मेरा पैटर्न लॉक पहले से सेट है। अब पैटर्न लॉक को रिमूव करने के लिए आपको करना क्या है, आपको सबसे ऊपर ये फर्स्ट ऑप्शन मिलता है नोन का, नोन पे सिलेक्ट करना है। अब आपका ये छोटा सा पेज ओपन हो जाएगा ना, इस पेज में आपको नीचे येस का ऑप्शन टैप करना है, येस रिमूव, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ना आप देख सकते हैं स्क्रीन लॉक के नीचे पहले जो है पैटर्न लिखा हुआ था, अब यहाँ पे नोन लिखा हुआ है। तो इस तरीके से आपका पैटर्न लॉक रिमूव हो जाता है। अब आपका पैटर्न लॉक रिमूव होने के बाद आपकी सेटिंग ये कैसे काम करेगी ये मैं आपको बता देता हूँ। जब भी आप फ़ोन की स्क्रीन को ऑफ करेंगे फिर स्क्रीन को ऑन करेंगे ना तो आपका फ़ोन डायरेक्ट ओपन हो जाता है, आपको इस बीच में कोई भी पैटर्न लॉक लगा हुआ दिखाई नहीं देगा। ये सेटिंग जो है ना इस तरीके से काम करती है रिमूव होने के बाद, ठीक है। अब मैं आपको जो है ना इस सेटिंग को ढूँढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में। इसके लिए आपको करना है क्या है, मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है स्क्रीन लॉक, तो आपको नीचे ये ऑप्शन शो हो जाएगा स्क्रीन लॉक सिक्योरिटी के साथ। यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है, जब भी आप सर्च बार में सेटिंग का नेम आप टाइप करते हैं ना तो आपको स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करनी है। अगर आप स्पेलिंग मिस्टेक करेंगे तो आपको नीचे ये ऑप्शन दिखाई नहीं देगा, ठीक है, यानी कि शो नहीं होगा, इस बात का ध्यान रखना है। तो चलिए वीडियो को हम आगे बढ़ाते हैं। जब ये स्क्रीन लॉक ऑप्शन शो हो जाता है सिक्योरिटी के साथ, इसे आपको सिलेक्ट करना है। इससे होता है क्या, आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्ट इस सेटिंग में लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को हाईलाइट करता है। तो ये शॉर्टकट तरीका है इस सेटिंग को ढूँढने का।